नमस्कार। आकाशवाणी पोर्ट ब्लेयर से प्रस्तुत है Pradeshik Samachar. भारतीय जनता पार्टी के प्रदेश अध्यक्ष अजय बैरागी ने कहा कि मौजूदा सरकार देश के हर तबके के लोगों का ख्याल रख रही है। कांग्रेस के आज प्रस्तावित धरना प्रदर्शन को प्रशासन द्वारा अनुमति प्रदान नहीं की गई है। दीपों में कल कोरोना पॉजिटिव के दो नए मामले सामने आए। यौन उत्पीड़न के मामले में मायाबंदर की विशेष पॉक्सो अदालत ने बिल्ली ग्राउंड के एक व्यक्ति को आजीवन कारावास की सजा सुनाई और शिक्षा विभाग आज से स्कूलों में साइबर जागरूकता दिवस की शुरुआत करने जा रहा है। सुबह के समाचारों के साथ मैं राकेश चंद्रलाल। भारतीय जनता पार्टी के प्रदेश अध्यक्ष अजय बैरागी ने कहा कि मौजूदा सरकार देश के हर तबके के लोगों का ख्याल रख रही है और विभिन्न योजनाओं के माध्यम से उन्हें लाभ पहुंचाया जा रहा है। कल पोर्ट ब्लेयर में मीडिया को जानकारी देते हुए उन्होंने कहा कि द्वीप समूह में केंद्र सरकार के प्रयासों और प्रशासन तथा भाजपा कार्यकर्ताओं की मेहनत के परिणाम स्वरूप कोविड महामारी की दूसरी लहर में लोगों तक जरूरी सेवाएं पहुंचाई गई। द्वीपों में टीकाकरण अभियान सफलतापूर्वक चलाया जा रहा है। द्वीपों में किसानों की उर्वरक पूर्ति की जरूरत और भूमि कटाव पर बातचीत करते हुए उन्होंने बताया कि इस मुद्दे पर कृषि मंत्री नरेंद्र सिंह तोमर से बातचीत की गई है और जल्द ही कोई निर्णय लिया जाएगा। द्वीपों के ढांचागत विकास पर प्रकाश डालते हुए उन्होंने राष्ट्रीय राजमार्ग के तहत सड़कों का निर्माण, समुद्र के भीतर केबल परियोजना और पुलों का निर्माण कुछ ऐसी परियोजनाएं हैं जो आने वाले समय में द्वीपों के विकास में अपनी महत्वपूर्ण भूमिका अदा करेगी। उन्होंने कांग्रेस पर अपने राजनीतिक लाभ के चलते विकास कार्यों में अवरोध उत्पन्न करने का आरोप लगाया। पत्रकार सम्मेलन को पूर्व सांसद विष्णुपद रे और भाजपा के पूर्व प्रदेश अध्यक्ष विशाल जॉली ने भी संबोधित किया। तीन कृषि कानूनों को वापस लेने सहित कई अन्य मुद्दों को लेकर कांग्रेस पार्टी की ओर से आज द्वीप समूह में धरना प्रदर्शन किया जाएगा। पोर्ट ब्लेयर में कल मीडिया को जानकारी देते हुए प्रदेश कांग्रेस पार्टी अध्यक्ष रंगालाल हलदार ने कहा कि कृषि कानूनों के अलावा प्रदेश परिषद का पुनर्गठन, कोरोना की दूसरी लहर में हुई मृत्यु पर उनके परिजनों को उचित मुआवजा देने, निजीकरण, रोजगार के लिए ऑनलाइन भर्ती प्रक्रिया को समाप्त करने, पेट्रोल डीजल के दामों में नियंत्रण, किसानों के मुद्दों के अलावा मनरेगा के तहत कार्य दिवसों को बढ़ाने तथा अंतर्द्वीपीय जलयान व्यवस्था में सुधार करने जैसे मुद्दों को लेकर पार्टी अपना विरोध जताएगी। इस बीच दक्षिण अंडमान जिला प्रशासन द्वारा कांग्रेस के इस धरना प्रदर्शन को अनुमति नहीं दी गई है। प्रशासन ने कहा है कि कोविड महामारी की जंग में लोगों के सहयोग से प्रशासन इसे नियंत्रित करने में काफी हद तक सफल रहा है और यदि द्वीपों में दोबारा कोरोना के मामले बढ़ते हैं तो प्रशासन को इसकी रोकथाम के लिए और कड़े कदम उठाने पड़ सकते हैं।
द्वीप समूह में कल कोरोना पॉजिटिव के दो नए मामले सामने आए, जबकि तीन लोगों को डिस्चार्ज किया गया। ये दोनों मामले संपर्क में आए लोगों के हैं। द्वीपों में कोरोना के सक्रिय मामलों की संख्या घटकर नौ हो गई है। ये सभी मामले दक्षिण अंडमान जिले में हैं। द्वीपों में टेस्ट पॉजिटिविटी रेट एक दशमलव तीन छह प्रतिशत है। कोविड टीकाकरण अभियान के तहत द्वीपों में अब तक चार लाख अड़तालीस हजार पांच सौ चालीस टीके लगाए जा चुके हैं। कल दो हजार एक सौ अड़सठ लोगों का टीकाकरण किया गया। अठारह से चवालीस वर्ष आयु वर्ग के एक लाख सत्तर हजार चार सौ इकसठ लोगों को टीका लगाया जा चुका है। द्वीपों में एक लाख अट्ठावन हजार बावन लोग टीके की दूसरी डोज प्राप्त कर चुके हैं। बहत्तर फीसदी से अधिक जनसंख्या का टीकाकरण किया जा चुका है। ये समाचार आप आकाशवाणी Port Blair से सुन रहे हैं। मायाबंदर की पॉक्सो विशेष अदालत ने पंद्रह वर्षीय नाबालिग लड़की के साथ यौन उत्पीड़न करने के मामले में बिल्ली ग्राउंड निवासी सारंग मंडल को आजीवन कारावास की सजा सुनाई है। मुजरिम पर दो लाख रुपए का जुर्माना भी लगाया गया है, जिसमें नब्बे फीसदी राशि पीड़िता को मुआवजे के तौर पर प्रदान की जाएगी। न्यायालय ने प्रशासन को तीस दिनों के भीतर पीड़िता को पांच लाख रुपए का मुआवजा देने को भी कहा है। ये मामला 2018 का है, जिसमें पॉक्सो अधिनियम 2012 की धारा 6 और आईपीएस की धारा 506 के तहत बिल्ली ग्राउंड पुलिस थाने में मामला दर्ज किया गया था, जिस पर सुनवाई करते हुए न्यायाधीश जिमुत बहान विश्वास ने अभियुक्त को आजीवन कारावास की सजा सुनाई। केस की पैरवी विशेष पीपी केशव चंद्र मंडल ने की। वन्य प्राणी सप्ताह मनाए जाने के सिलसिले में पर्यावरण और वन विभाग की ओर से Port Blair और दक्षिण अंडमान के विभिन्न भागों में जागरूकता शिविर लगाए गए। मत्स्य विभाग के सहयोग से मछुआरा समुदाय के लिए जंगली घाट, वंडूर और शोर पॉइंट में आयोजित इन शिविरों में वन्य जीव संरक्षण अधिनियम उन्नीस सौ बहत्तर के तहत अधिसूचित प्रजातियों के बारे में जानकारी देने के साथ ही इनकी पहचान, महत्व और संरक्षण की जरूरत से अवगत कराया गया। मछुआरों को मत्स्य हरण के लिए उनके अधिकारों के बारे में जानकारी दी गई। समुद्री जीव जंतुओं पर प्लास्टिक प्रदूषण का प्रभाव और गहरे समुद्र में नियमित मछलियों की आपूर्ति बने रहने के लिए मूंगे के संरक्षण के बारे में भी बताया गया। इस अवसर पर मत्स्य विभाग के प्रतिनिधियों ने मत्स्य नियम, मत्स्य जलयानों का पंजीकरण तथा मत्स्य हरण के बारे में भी जानकारी दी। इन शिविरों में सौ से अधिक मछुआरों ने हिस्सा लिया। शिक्षा विभाग आज से स्कूलों में साइबर जागरूकता दिवस की शुरुआत करने जा रहा है। गृह मंत्रालय साइबर अपराधों से निपटने के लिए भारतीय साइबर अपराध समन्वय केंद्र नामक योजना का क्रियान्वयन कर रहा है। मंत्रालय द्वारा साइबर अपराध के बारे में जानकारी देने के लिए राष्ट्रीय साइबर अपराध रिपोर्टिंग पोर्टल और ट्विटर हैंडल साइबर दोस्त बनाया गया है। साइबर सुरक्षा के विभिन्न पहलुओं पर अधिक जागरूकता लाने के उद्देश्य से हर महीने के पहले बुधवार को साइबर जागरूकता दिवस मनाया जाएगा, जिसमें पुलिस अधिकारी और साइबर विशेषज्ञ साइबर अपराध को रोकने और सुरक्षित ब्राउजिंग की आदत को विकसित करने को लेकर जानकारी देंगे। आज सुबह ग्यारह बजे वर्चुअल माध्यम से इसका आयोजन किया जाएगा। स्कूल प्रमुखों और कक्षा छठी से बारहवीं तक के विद्यार्थियों, शिक्षकों तथा हितधारकों से गूगल मीट प्लेटफॉर्म के जरिए इसमें शामिल होने का आग्रह किया गया है।
वस्त्र मंत्रालय ने 160 करोड़ रुपए के प्रावधान वाले समग्र हस्तशिल्प समूह विकास योजना को जारी रखने की मंजूरी दे दी है। यह योजना मार्च 2028 तक चलेगी। इस योजना के अंतर्गत हस्तशिल्प से जुड़े कारीगरों को बुनियादी ढांचे, बाजार तक पहुंच, डिजाइन और तकनीक उन्नयन संबंधी सहायता दी जाएगी। गैर सरकारी संगठन पंख द्वारा दक्षिण अंडमान जिला बाल संरक्षण इकाई की ओर से पोर्ट ब्लेयर के बालिका निकेतन में बुक बैंक और स्टेशनरी बैंक स्थापित किया गया है। बच्चों के लिए की गई इस व्यवस्था में बच्चों के लिए विभिन्न प्रकार की पुस्तकें उपलब्ध कराई गई हैं। आयोजित कार्यक्रम में जिला उपायुक्त सुनील आंजीपाका के अलावा पंख अंडमान की अध्यक्षा कोमल आनंद तथा सदस्य सुचित्रा महेश्वरी और दिशा कुरूप ने उपस्थिति को संबोधित किया। आकाशवाणी पोर्ट ब्लेयर से प्रसारित होने वाला ये प्रादेशिक समाचार बुलेटिन आप मीडियम वेव के साथ साथ एफएम 100.9 मेगाहर्ट्ज पर भी सुन रहे हैं। ये समाचार मोबाइल फोन और वाहनों के एफएम रेडियो पर भी उपलब्ध हैं। इसके अलावा अब आकाशवाणी पोर्ट ब्लेयर के प्राइमरी चैनल से प्रादेशिक समाचार सहित प्रसारित होने वाले अन्य कार्यक्रमों का आप देश और विदेश में कहीं भी कभी भी आनंद उठा सकते हैं। इसके लिए अपने मोबाइल फोन से गूगल प्ले स्टोर में जाकर डाउनलोड करें न्यूज ऑन एआईआर ऐप। और अब समाचार पत्रों की सुर्खियों के साथ टी जयश्री।
धन्यवाद राकेश। द्वीप समूह में कल 2100 से अधिक लोगों को टीका लगाए जाने के समाचार को कुछ अखबारों ने प्रकाशित किया है। अंडमान शिखा ने इस खबर के अलावा लोक जनशक्ति पार्टी में चले संघर्ष पर चुनाव आयोग द्वारा विराम लगाते हुए चिराग पासवान की पार्टी को नया चुनाव चिन्ह आवंटित करने के समाचार को प्रमुखता दी है। पशुओं के खिलाफ क्रूरता पर सरकार ज्यादा जुर्माना लगाने की तैयारी कर रही है। अंडमान एक्सप्रेस हिंदी की खबर है। रेहड़ी पटरी वालों को स्ट्रीट वेंडर्स अधिनियम के कड़ाई से पालन करने की सलाह दी गई है। अखबार ने इस खबर को पहले पन्ने पर प्रकाशित किया है। वायुसेना प्रमुख वीआर चौधरी ने कहा कि भारत किसी भी चुनौती से निपटने के लिए पूरी तरह सक्षम है। एस्पेक्ट की खबर है। कांग्रेस पार्टी द्वारा अपनी विभिन्न मांगों को लेकर आज धरना प्रदर्शन करने के समाचार को अंडमान एक्सप्रेस अंग्रेजी ने अपनी बड़ी खबर बनाया है। अंडमान क्रोनिकल ने इस खबर के अलावा वीर सावरकर अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डे पर वृक्षारोपण कार्यक्रम आयोजित करने के समाचार को प्रकाशित किया है।
अंत में मुख्य समाचार एक बार फिर। भारतीय जनता पार्टी के प्रदेश अध्यक्ष अजय बैरागी ने कहा कि मौजूदा सरकार देश के हर तबके के लोगों का ख्याल रख रही है। कांग्रेस के आज प्रस्तावित धरना प्रदर्शन को प्रशासन द्वारा अनुमति प्रदान नहीं की गई है। द्वीपों में कल कोरोना पॉजिटिव के दो नए मामले सामने आए। यौन उत्पीड़न के मामले में मायाबंदर की विशेष पॉक्सो अदालत ने बिल्ली ग्राउंड के एक व्यक्ति को आजीवन कारावास की सजा सुनाई और शिक्षा विभाग आज से स्कूलों में साइबर जागरूकता दिवस की शुरुआत करने जा रहा है। इसके साथ ही प्रादेशिक समाचार का ये बुलेटिन समाप्त हुआ। नमस्कार।